मॉडल सेट वन का राजनीतिक शास्त्र है। अगला वीडियो में हमने हिस्ट्री का, ज्योग्राफी का और सामान्य अध्ययन दोनों हम पढ़ा चुके हैं। ये political science का आज हम पढ़ा रहे हैं, राजनीतिक शास्त्र का है। अब है इसमें भी चालीस प्रश्न होंगे जो हम आज आज हम लोग पढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन इक्यासी नंबर का है कि कौन कौन लोकतंत्र के प्रसार के लिए, कौन जो है लोकतंत्र के प्रसार के लिए, कौन जो है लोकतंत्र के, कौन लोकतंत्र के प्रसार के लिए आवश्यक नहीं माना जाता, आवश्यक जो है नहीं माना जाता है तो विदेशी सरकार द्वारा आक्रमण नहीं माना जाता। कौन लोकतंत्र के प्रसार के लिए आवश्यक नहीं माना जाता है तो विदेशी विदेशी सरकार द्वारा आक्रमण नहीं माना जाता। कौन लोकतंत्र के प्रसार के लिए आवश्यक नहीं माना जाता है तो विदेशी सरकार द्वारा आक्रमण। कौन लोकतंत्र के प्रसार के लिए आवश्यक नहीं माना जाता है तो विदेशी सरकार द्वारा आक्रमण। कौन लोकतंत्र के प्रसार के लिए आवश्यक नहीं माना जाता है तो विदेशी सरकार द्वारा आक्रमण। कौन लोकतंत्र के प्रसार के लिए आवश्यक नहीं माना जाता है तो विदेशी सरकार द्वारा आक्रमण होता है। अब है अगला क्वेश्चन बिरासी नंबर का कि भारत को एक गणराज्य, भारत को जो है, भारत को एक गणराज्य मुख्य रूप से इसीलिए माना जाता है क्योंकि राज्य अध्यक्ष का चुनाव होता है। पूछेंगे कि भारत को जो है गणराज्य के रूप में क्यों माना जाता है, तो भारत को जो है गणराज्य के रूप में इसलिए माना जाता है क्योंकि भारत राज्य रा, राज्य अध्यक्ष का चुनाव करता है। भारत को जो है गणराज्य के रूप में इसलिए माना जाता है क्योंकि भारत जो है वो राज्य अध्यक्ष का चुनाव होता है। भारत का राज्य अध्यक्ष का चुनाव होता है। क्या होता है? क्योंकि राज्याध्यक्ष का चुनाव भारत में होता है, इसीलिए भारत को जो है एक गणराज्य के रूप में माना जाता है, गणराज्य माना जाता है। अब अगला क्वेश्चन है तिरासी नंबर का। अगला क्वेश्चन क्या है? तिरासी नंबर का है कि नागरिकता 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 निम्नलिखित में से किस विधि विधियों द्वारा प्राप्त की जाती है? नागरिकता जो है पूछ रहा है कि हम नागरिकता जो किस विधियों के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं या प्राप्त की जाती है, तो एक मतलब जन्म के द्वारा, किसके द्वारा? तो जन्म के द्वारा, दूसरा है आनुवंशिकता के द्वारा और तीसरा है कि पंजीयन के द्वारा हम प्राप्त करते हैं, पंजीयनों के द्वारा हम प्राप्त करते हैं। पूछेंगे कि नागरिकता जो है वह किस विधि के द्वारा प्राप्त की जा सकती है, तो जन्म के द्वारा, आनुवंशिकता के द्वारा और पंजीयन के द्वारा प्राप्त की जा सकती है? नागरिकता जो है किस विधि के द्वारा प्राप्त की जा सकती है? तो जन्म के द्वारा, आनुवंशिकता के द्वारा और पंजीयन के द्वारा प्राप्त की जा सकती है। नागरिकता किस विधि के द्वारा प्राप्त की जा सकती है? तो जन्म के द्वारा, आनुवंशिकता के द्वारा और पंजीयन के द्वारा प्राप्त की जा सकती है। अगला क्वेश्चन है चौरासी नंबर का। अगला क्वेश्चन है चौरासी नंबर के कि भारतीय गणराज्य में वास्तविक कार्यक्रम प्राधि प्राधिकार निम्नलिखित में से किसके पास होता है? तो मंत्री परिषद के पास होता है। भारतीय गणराज्य में वास्तविक कार्यकाल जो होता है, वास्तविक कार्यकाल प्राधिकार किसके पास होता है? तो मंत्री परिषद के पास होता है। भारतीय गणराज्य में भारतीय गणराज्य में वास्तविक कार्यकारी प्राधिकार निम्नलिखित में से किसके पास होता है? तो मंत्री परिषद के पास होता है। भारतीय गणराज्य में वास्तविक कार्यकारी प्राधिकरण प्राधिकार जो है किसके पास होता है? तो मंत्री परिषद के पास। भारतीय गणराज्य में वास्तविक कार्यकारी प्राधिकार जो है निम्नलिखित में से किसके पास होती है? तो मंत्री परिषद के पास होती है। अगला क्वेश्चन है पचासी नंबर का कि भारतीय राष्ट्रपति के संबंध में, भारतीय राष्ट्रपति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो कि सत्य है? तो वह विदेशी का औपचारिक मुखिया होता है। कौन होता है? विदेशी की औपचारिक मुखिया होता है। पूछेंगे कि भारतीय राष्ट्रपति के संबंध में, भारतीय राष्ट्रपति के संबंध में जो कौन सा कथन सही है? तो भारतीय राष्ट्रपति के संबंध में यह कथन सही है कि वह मतलब भारत का राष्ट्रपति जो है न देश का औपचारिक मुखिया होता है। भारत का जो राष्ट्रपति होता है वो क्या होता है? औपचारिक मुखिया होता है। कौन सी मुखिया होता है? औपचारिक, वास्तविक रूप से उपयोग किया जा सकती है। वह सीधे लोगों द्वारा चुना जाता है। वह अपनी शक्ति का वास्तविक रूप से उपयोग करता है। वह राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है। तो नहीं, भारत के राष्ट्रपति के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो डी है, जो कि वह देश का मतलब भारतीय राष्ट्रपति जो होते हैं वह औपचारिक मुखिया होते हैं। भारतीय राष्ट्रपति जो होते क्या होते हैं? अब अब है छियासी नंबर क्वेश्चन कि कौन सी चुनौती उच्च न्यायालय या कौन सी चुनौती उच्चतम न्यायालय के उच्चतम न्यायालय के समक्ष स्वीकार्य जनहित याचिका की श्रेणी में आती है? जो कि कौन सी चुनौती जो है उच्च न्यायालय या कौन सी चुनौती उच्चतम न्यायालय के समक्ष स्वीकार्य जनहित याचिका के श्रेणी में आती है। क्वेश्चन यह पूछ रहा है कि कौन सी ऐसा चुनौती है जो कि उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय के समक्ष जो है समक्ष जो है स्वीकार्य जनहित याचिका की श्रेणी में आती है।
आती है? तो प्रतिनिधि कार्यवाही के रूप में एक सामान्य विषय आती है। कौन क्या आती है? तो प्रतिनिधि कार्यवाही के रूप में एक सामान्य विषय आती है। क्या आती है? कार्यवाही के रूप में जो कि एक सामान्य विषय आती है। प्राधिक प्राधिकरण कार्यवाही के रूप में जो है एक सामान्य विषय आती है। प्रतिनिधि कार्यवाही के रूप में एक सामान्य विषय आती है। प्रतिनिधि कार्यवाही के रूप में एक सामान्य विषय आती है। प्रतिनिधि कार्यवाही के रूप में एक सामान्य विषय आती है। अब है अगला क्वेश्चन सैतालीस नंबर का कि वह अधिकार कौन सा है जिनका गणना भारत के संविधान में नहीं की गई है, लेकिन जिसे उच्चतम न्यायालय में मौलिक अधिकार बताया गया है? तो निजता का अधिकार है। कौन सा है? निजता का अधिकार है। वह अधिकार कौन सा है जिनकी गणना जो है भारत के संविधान में नहीं की गई है, भारत के संविधान में गणना नहीं की गई, गिनती नहीं की गई है, लेकिन उच्चतम न्यायालय में मौलिक अधिकार बताया गया। उच्चतम न्यायालय में जो क्या बताया गया है? मौलिक अधिकार बताया गया है, तो वो निजता का अधिकार है। क्वेश्चन यह पूछ रहा है कि वह अधिकार कौन सा है जिसकी गणना भारतीय संविधान में, भारत के संविधान में नहीं की गई है, लेकिन उच्चतम न्यायालय में मौलिक अधिकार बताया गया है, तो वह निजता का अधिकार है। अगला क्वेश्चन अट्ठासी नंबर का है, जो कि संसदीय प्रणाली संसदीय प्रणाली वाली, संसदीय प्रणाली वाली सरकार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो संघीय सरकार के नाम से जाना जाता है। संसदीय प्रणाली वाली सरकार को, संसदीय प्रणाली वाली सरकार को अन्य किस नामों से जाना जाता है? तो संघीय सरकार के नामों से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? तो संघीय सरकार के नामों से जाना जाता है। सं, संसदीय प्रणाली वाली सरकार को अन्य किस नामों से जाना जाता है? तो संघीय सरकार के नाम से। सं, संसदीय प्रणाली वाली सरकार को, क्वेश्चन यह पूछ रहा है कि संसदीय प्रणाली वाली जो सरकार होते हैं उनको और किस नाम से जाना जाता है? तो संघीय सरकार के नामों से जाना जाता है। नवासी नंबर क्वेश्चन है कि संघीय सरकार की विशेषता क्या है? संघीय सरकार की जो है वह विशेषता क्या है? तो शक्तियों का विभाजन और शक्तियों का विभाजन और स्वतंत्र न्यायपालिका है। शक्तियों का विभाजन और स्वतंत्र न्यायपालिका है। शक्तियों का विभाजन और स्वतंत्र न्यायपालिका, शक्तियों का विभाजन और स्वतंत्र न्यायपालिका है। निम्नलिखित में से कौन सी संघीय सरकार की विशेषता है? निम्नलिखित में से कौन सी संघीय सरकार की विशेषता है? तो शक्तियों का विभाजन और स्वतंत्र न्यायपालिका। निम्नलिखित में से कौन सी संघीय सरकार की विशेषता? क्वेश्चन यह पूछ रहा है कि संघीय सरकार की विशेषता जो है कौन कौन है? तो संघीय सरकार की विशेषता पहला है कि शक्तियों का विभाजन और दूसरा है कि स्वतंत्र न्यायपालिका। संघीय सरकार की क्या विशेषता है? तो शक्तियों का विभाजन और स्वतंत्र न्यायपालिका। संघीय सरकार की क्या क्या विशेषता है? तो शक्तियों का विभाजन और स्वतंत्र न्यायपालिका है। संघीय सरकार की, संघीय सरकार की कौन कौन विशेषता है? तो शक्तियों का विभाजन और स्वतंत्र न्यायपालिका है। अब है अगला क्वेश्चन नब्बे नंबर का कि सामाजिक विभाजन, सामाजिक विभाजन से निपटने के लिए लोकतंत्र के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं यानी कि गलत है? तो लोकतंत्र हमेशा समाज को विघटन की ओर ले जाते हैं, ये गलत है। तो सही क्या है? तो लोकतंत्र, लोकतंत्र जो है, लोकतंत्र सामाजिक विविधता को समायोजित करने का सबसे अच्छा माध्यम है। लोकतंत्र जो है वह सामाजिक विभिन्नता को जो है समायोजित करने का सबसे अच्छा माध्यम है। लोकतंत्र में समुदायों के लिए शांतिपूर्ण तरीकों से अपनी शिकायतों का आवाज़ देना संभव है। लोकतंत्र में समुदाय के लिए शांतिपूर्ण तरीके से अपनी शिकायतों का आवाज़ देना संभव है। लोकतंत्र में राजनीतिक प्रतिस्पर्धा के कारण सामाजिक विभाजन राजनीतिक में परिलक्षित होता है। अब है इक्यावन नंबर क्वेश्चन कि भारत के संविधान के उद्देश्य का, भारत के संविधान की जो है, भारत के संविधान के उद्देश्य से वो निम्नलिखित में से कौन सा शब्द है जिसे संविधान में बयालीवा संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के माध्यम से शामिल नहीं किया गया है? तो गरिमा है। क्या है? जिसे शामिल नहीं किया गया है तो वह गरिमा है। अब है अगला क्वेश्चन है बिरासी बिरानवे नंबर का कि सर्वोच्च न्यायालय, निर्वाचन आयोग, संघ लोक सेवा आयोग, नियंत्रण महालेखा परीक्षा कार्यालय जैसी संस्थाओं में एक लक्षण समान है। एक लक्षण जो समान है वह लक्षण कौन सा है? तो वे संवैधानिक संस्थाएं है। क्या है? वे जो है संवैधानिक संस्थाएँ हैं। सर्वोच्च न्यायालय, निर्वाचन आयोग, संघ लोक सेवा आयोग, नियंत्रक महालेखा परीक्षा का कार्यालय जैसी संस्थाओं में एक लक्षण समान है, वह लक्षण कौन सा है? तो वे संवैधानिक संस्थाएँ हैं। सर्वोच्च न्यायालय, निर्वाचन आयोग, संघ लोक सेवा आयोग, नियंत्रक महालेख परीक्षक का कार्यालय जैसी संस्थाओं में एक लक्षण समान है, वह लक्षण क्या है? तो वे संवैधानिक संस्थाएँ हैं।
अगला क्वेश्चन है कि भारत में भारत के भारत की संविधान सभा द्वारा गठित करने वाला भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या है? तो कैबिनेट मिशन प्लान उन्नीस सौ छियासी है। भारत की संविधान सभा, भारत की जो है संविधान सभा को गठित करने का आधार क्या है? तो कैबिनेट मिशन प्लान उन्नीस सौ छियासी है। क्या है? कैबिनेट मिशन प्लान उन्नीस सौ छियासी है। पैंतालीस छियालीस है, छियालीस है संविधान। भारत की जो संविधान सभा है उसको गठित करने का आधार क्या है? तो कैबिनेट मिशन प्लान उन्नीस सौ छियालीस है, छियालीस है। भारत की संविधान सभा, हाँ सभा भारत की जो संविधान सभा उसको गठित करने का आधार क्या है? तो कैबिनेट मिशन प्लान उन्नीस सौ छियालीस है। अब है चौरानवे नंबर क्वेश्चन कि भारतीय संविधान ने भारत को किस प्रकार वर्णित किया है? तो एक राज्य संघ के रूप में वर्णित किया। भारतीय संविधान ने भारत को जो है किस प्रकार वर्णित किया है? तो एक राज्य, एक राज्यों का संघ के रूप में वर्णित किया है। भारतीय संविधान ने, भारतीय संविधान ने भारत को किस प्रकार वर्णित किया है? तो एक राज्यों का संघ से वर्णित किया है। भारतीय संविधान ने भारत को जो है किस प्रकार वर्णित किया है? तो एक राज्यों का संघ के रूप में वर्णित किया है। भारतीय संविधान ने भारत को किस प्रकार वर्णित किया है? तो एक राज्यों के संघ के रूप में वर्णित किया। भारतीय संविधान जो है, भारतीय संविधान वह भारत को किस प्रकार वर्णित किया है? तो एक राज्यों का संघ के रूप में वर्णित किया है। अब है कोई व्यक्ति भारतीय नागरिकता नहीं होगा, कोई व्यक्ति जो है वो भारतीय नागरिकता नहीं होगा यदि वह स्वेच्छा से दूसरों देशों की नागरिकता ग्रहण कर चुका है। स्वेच्छा से मतलब अपनी इच्छा के अनुसार दूसरे देशों की नागरिकता जो है ग्रहण कर चुका है तो वह व्यक्ति जो है नागरिकता नहीं होगा। कोई व्यक्ति भारतीय नागरिकता नहीं होगा, कोई व्यक्ति भारतीय नागरिकता नहीं होगा यदि वह व्यक्ति स्वेच्छा से दूसरों देश की नागरिकता ग्रहण कर चुका है तो वह भारतीय नागरिकता नहीं होगा। कौन सा व्यक्ति है जो भारतीय नागरिकता नहीं कहलाएगा या नहीं होगा? तो जो व्यक्ति स्वेच्छा से दूसरों देशों की नागरिकता ग्रहण कर चुका है वह व्यक्ति भारतीय नागरिकता नहीं कहलाएगा। अब है छियानवे नंबर क्वेश्चन कि भारत की संविधान के अनुसार भारत के राष्ट्रपति का कार्यालय में रिक्ति को अवधि के भीतर भरा जा सकता है। तो छः माह मास के अंदर अगर राष्ट्रपति का जो कार्यालय है और राष्ट्रपति न रहे, उसके स्थान खाली रहे तो कितने दिनों के अंदर आप राष्ट्रपति के जगहों के भर सकते हैं? तो छः मास के अंदर भर सकते हैं। भारतीय संविधान के अनुसार, भारतीय संविधान के अनुसार भारत के राष्ट्रपति के कार्यालय में रिक्ति को कितनी अवधि के भीतर भरा जाएगा? तो छः मास के अंदर भरा जाएगा।
लोकसभा लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक, लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा द्वारा भी पारित मान लिया जाता है। लोकसभा द्वारा जो भी धन विधेयक पारित किया जाता है उसे राज्य राज्यसभा में भी पारित मान लिया जाता है, यदि उच्च सदन उस पर किस समय सीमा में कार्य संपादन न कर सके। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा द्वारा भी पारित मान लिया जाता है यदि उच्च सदन उस पर किस समय सीमा में कार्य संपादन न कर सके तो चौदह दिनों में होता है। लोकसभा द्वारा पारित जो धन विधेयक होता है वो राज्यसभा द्वारा भी पारित मान लिया जाता है यदि उच्च सदन उस पर किस समय किसी समय सीमा में कार्य संपादन न कर सके तो चौदह दिनों में चौदह दिनों में होता है। अब है उस प्राधि प्राधिकारी का उत्तराधिकारी कौन है? प्राधिकारी का जो है उत्तराधिकारी कौन है जो भारत के संविधान को अस्तित्व में आने से पहले प्रीवी काउंसिलिंग के रूप में कार्य कर रहा है? तो उच्चतम न्यायालय है। कौन सा है? तो उच्चतम न्यायालय है। उस उस प्राधि प्राधिकारी का उत्तराधिकारी कौन है? उस प्राधिकारी का उत्तराधिकारी कौन है जो भारत के संविधान को अस्तित्व में आने से पहले प्रीवी प्रीवी काउंसिलिंग के रूप में कार्य कर रहा है? प्रीवी काउंसिलिंग के रूप में कार्य कर रहा है तो वह उच्चतम न्यायालय है। उस प्राधिकारी का उत्तराधिकारी कौन है? उस प्राधिकारी का उत्तराधिकारी कौन है जो भारत के संविधान को अस्तित्व में आने से पहले प्रीवी काउंसिलिंग के रूप में कार्य कर रहा है? तो उच्चतम न्यायालय है। उस प्राधिकरण का उत्तराधिकारी कौन है जो भारत के संविधान को अस्तित्व में आने से पहले प्रीवी काउंसिलिंग के रूप में कार्य कर रहा है? तो उच्चतम न्यायालय है। अब है कि राज्यसभा द्वारा राज्यसभा द्वारा राज्यसभा का मुख्य सलाहकार कौन होता है? तो मुख्यमंत्री होता है। राज्यसभा का जो है सॉरी राज्यपाल का मुख्य सलाहकार जो है कौन होता है? तो मुख्यमंत्री होता है। राज्यपाल का जो है राज्य राज्य को पाल पोष कौन करता है? जो मुख्य आदमी होता है वही करता है। सलाह कौन देगा? जो मुख्य आदमी होगा वही देगा। इसलिए राज्यपाल का मुख्य सलाहकार जो है कौन होता है? तो मुख्यमंत्री होता है। राज्यपाल का मुख्य सलाहकार जो है कौन होता है? तो मुख्यमंत्री होता है। राज्यपाल का मुख्य सलाहकार कौन होता है? तो मुख्यमंत्री होता है। अब है कि संविधान में संविधान में किस पद की व्यवस्था नहीं की गई है? तो उप प्रधानमंत्री की व्यवस्था नहीं की गई है। संविधान में जो है किस पद की व्यवस्था नहीं की गई है? तो उप प्रधानमंत्री की व्यवस्था नहीं की गई है। संविधान में जो है किस पद की व्यवस्था नहीं की गई है? तो उप प्रधानमंत्री की व्यवस्था नहीं की गई है।
अब है अगला क्वेश्चन एक सौ एक नंबर का, जो कि संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों को पद से हटाया जा सकता है तो सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जांच और रिपोर्ट के आधार पर राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जो है जांच और रिपोर्ट के आधार पर सर्वोच्च न्यायालय न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जांच और रिपोर्ट के आधार पर राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है। संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों को, किस आयोग के सदस्यों को? तो संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों को, किस आयोग के सदस्यों को? तो संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों को जो कि पद से हटाया जा सकता है तो सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जांच और रिपोर्ट के आधार पर राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। पूछेंगे कि संघ लोक सेवा आयोग, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों को जो कि पद से हटाया जा सकता है तो सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जांच और रिपोर्ट के आधार पर राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है। किसके द्वारा? तो राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों को। संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन एक सौ दो नंबर का है कि कौन सा कार्य की ग्राम पंचायत का प्रशासनिक नहीं करता है? तो कॉलेज शिक्षा उपलब्ध कराना, यह कार्य जो है कि ग्राम पंचायत प्रशासनिक नहीं करता है। कौन सा कार्य है जो कि ग्राम पंचायत का प्रशासनिक नहीं करता है? तो कॉलेज शिक्षा उपलब्ध कराना नहीं करता है। कौन सा कार्य है जो कि कौन सा कार्य ग्राम पंचायत का प्रशासनिक नहीं करता है? तो कॉलेज शिक्षा उपलब्ध कराना ये ग्राम पंचायत का प्रशासनिक नहीं करता है। और ऐसा कौन सा कार्य है जो कि ग्राम पंचायत का प्रशासनिक करता है? तो सफाई तथा बाह्य तंत्र का उपलब्ध कराना, कर्मगाह तथा शमशान उपलब्ध कराना, सड़कों, तालाबों और कुओं का अनुरक्षण करना, यह कार्य जो है यह ग्राम पंचायत का प्रशासनिक करता है। और कौन सा कार्य नहीं करता तो कॉलेज शिक्षा उपलब्ध कराना ये कार्य की प्रशासनिक पंचायत नहीं करता है। अब है संसद द्वारा पारित संविधान, संसद द्वारा जो पारित संविधान है संशोधन विधेयक के लिए निम्नलिखित में से किसके संबंध में कम से कम से कम आधे राज्यों के विधानमंडलों का अनुसमर्थन प्राप्त करना भी आवश्यक है? संसद के राज्यों का प्रतिनिधित्व, संसद के संसद के राज्यों का प्रतिनिधित्व है।
अब है 104 नंबर क्वेश्चन कि जुलाई 1946 में स्थापित संविधान सभा के सदस्यों निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं था? तो महात्मा गांधी जो कि शामिल नहीं थे, तो के एम मुंशी जो कि ये शामिल थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी शामिल थे, अबुल कलाम आज़ाद भी शामिल थे, महात्मा गांधी शामिल नहीं थे। जुलाई उन्नीस सौ छियालीस में, जुलाई 1946 में स्थापित संविधान सभा के सदस्यों में जो है कौन शामिल नहीं था? तो महात्मा गांधी शामिल नहीं थे। जुलाई उन्नीस सौ छियासी में स्थापित संविधान सभा के सदस्यों का कौन शामिल नहीं था? तो महात्मा गांधी नहीं था। अब है कि भारतीय संविधान की प्रस्ताव प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष धर्मनिरपेक्ष जो है शब्द का शब्द निम्नलिखित में से जोड़ा गया है बयालीसवां संशोधन के द्वारा। भारतीय संविधान में जो है प्रस्तावना में जो धर्मनिरपेक्ष जोड़ा गया है वह धर्मनिरपेक्ष किस संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है? तो बयालीसवां संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है उसमें प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द जो है किस संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है? तो बयालीसवां संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। अब है अगला क्वेश्चन कि भारत की राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन करने के लिए निर्वाचन मंडल में कौन शामिल होते हैं? तो लोकसभा, राज्यसभा, राज्य राज्य विधानसभाओं का निर्वाचित सदस्य होते हैं। निर्वाचित लोकसभा का भी होते हैं, राज्यसभा का भी होते हैं और राज्य विधानसभाओं में जो निर्वाचित सदस्य होते हैं वो भी शामिल होते हैं। तो भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन करने के करने के निर्वाचन मंडल में भारत के जो राष्ट्रपति का है, राष्ट्रपति का जब राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है उसके राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचन मंडल में कौन शामिल होते हैं? तो लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं। पूछेंगे कि भारत के जो हैं राष्ट्रपति को निर्वाचन करने के लिए कौन-कौन शामिल होते हैं? तो लोकसभा भी शामिल होते हैं, राज्यसभा भी शामिल होते हैं और राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य जो होते हैं वो भी राष्ट्रपति के निर्वाचन में शामिल होते हैं। अब है संघीय संसद की संयुक्त बैठक। संघीय संघीय संसद की संयुक्त बैठक के लिए बुलाई जा सकती है किसी गैर वित्तीय विधेयक पर दोनों सदनों में गतिरोध के समाधान हेतु, गतिरोध के समाधान हेतु संघीय संसद के संयुक्त बैठक किस लिए बुलाई जा सकती है? संघीय संसद की संयुक्त बैठक जो है किस लिए बुलाई जा सकती है? तो किसी गैर वित्तीय विधेयक पर, किसी गैर वित्तीय विधेयक पर दोनों संसदों में गतिरोध के समाधान हेतु बुलाई जा सकती है। संघीय संसद की, संघीय संसद की संयुक्त बैठक के लिए, संघीय संसद की संयुक्त बैठक के लिए बुलाई जा सकती है तो किसी गैर वित्तीय विधेयक पर दोनों सदनों में गतिरोध के समाधान हेतु। अब है 108 नंबर क्वेश्चन कि निर्धारण आयु वाले, निर्धारण आयु वाले, निर्धारण आयु वाले नागरिकों के निम्नलिखित वर्गों में से किस वर्ग के नागरिक को निर्धारण आयु वाले नागरिकों, निर्धारण आयु वाले नागरिकों के निम्नलिखित वर्गों में से किस वर्ग के नागरिकों को मतदाता के रूप में पंजीकृत किया जा सकता है? तो अनिवासी नागरिकों, किसको? अनिवासी नागरिकों। निर्धारित आयु वाले नागरिकों के व निम्नलिखित वर्गों में से किस वर्ग के नागरिक को मतदाता के रूप में पंजीकृत किया जा सकता है? तो अनिवासी नागरिकता को किया जा सकता है। मतदाता के रूप में पंजीकृत किया जा सकता है तो अनिवासी नागरिक को किया जा सकता है। निर्धारित आयु वाले नागरिकों के निम्नलिखित वर्गों में से किस वर्ग के नागरिकों को मतदाता के रूप में पंजीकृत किया जा सकता है? तो अनिवासी नागरिक को। अब है एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन कि संविधान में किस पर महाभियोग चलाने के लिए कोई प्रावधान नहीं है? तो राज्यपाल पर। संविधान में जो है किस पर महाभियोग चलाने के लिए कोई प्रावधान नहीं है? तो राज्यपाल पर नहीं है। महाभियोग आप नहीं चला सकते हैं राज्यपाल पर। संविधान में किस पर महाभियोग जो है चलाने के लिए कोई प्रावधान नहीं है? तो राज्यपाल पर नहीं है। एक संशोधन द्वारा समावेशित भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस निम्नलिखित में से किस विषय से संबंधित है? तो पंचायत राज व्यवस्था से संबंधित है। एक संशोधन द्वारा समावेशित भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जो है, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस किससे संबंधित है? तो पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जो है किससे संबंधित है? तो पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है।
अब है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना पहली बार कब संशोधित हुई थी? तो बयालीसवें संशोधन के द्वारा हुई थी। भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है वह पहली बार कब संशोधित हुई थी? तो बयालीसवें संशोधन में हुई थी। भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है वह पहली बार जो है कब संशोधित हुई थी? तो बयालीसवें संशोधन द्वारा हुई थी। भारतीय संविधान की प्रस्तावना पहली बार जो है कब संशोधित हुई थी? तो बयालीसवें संशोधन द्वारा हुई थी। अब है दोहरी नागरिकता के रूप में किसकी विशेषता है? दोहरी नागरिकता के रूप में किसकी विशेषता है? तो संघीय सरकार की विशेषता है। दोहरी नागरिकता के रूप में जो है किसकी विशेषता है? तो संघीय विस्तार के रूप में। संघ में रहे तो दोहरा दोहरा का कोनो काम करेंगे, इसलिए दोहरी नागरिकता जो है किसकी विशेषता है? तो संघीय सरकार की विशेषता है, संघीय सरकार की विशेषता है। अब है संसद की नियुक्त अस्थायी समितियां में से किसमें राज्यसभा का कोई सांसद नहीं होता है? तो आकलन समिति में नहीं होता है। संसद की निम्नोक्त अस्थायी समिति में से किसमें राज्यसभा का कोई सांसद नहीं होता है? तो आकलन समिति में नहीं होता है। अब है किस गैर संसद सदस्य, किस गैर संसद सदस्य को संसद सदस्य को संसद को संबोधित करने का अधिकार है? तो भारत के महान्यायवादी को है। किस गैर संसद सदस्य को संसद को संबोधित करने का अधिकार है? तो भारत के महान्यायवादी को है। निम्नलिखित में से किस गैर संसद सदस्य को संसद को संबोधित करने का अधिकार है? तो भारत के महान्यायवादी को है। किस गैर संसद सदस्य को संसद को संबोधित करने का अधिकार है? तो भारत के महान्यायवादी को है। एक उच्च न्यायालय से दूसरे में किसी न्यायाधीश के स्थानांतरण के लिए, एक उच्च न्यायालय से दूसरे में किसी न्यायाधीश के स्थानांतरण के लिए कौन प्राधिकृत है? तो राष्ट्रपति है। एक उच्चतम न्यायालय से दूसरे में किसी न्यायाधीश के स्थानांतरित के लिए कौन प्राधिकृत है? तो राष्ट्रपति है। एक उच्च न्यायालय से दूसरे में किसी न्यायाधीश के स्थानांतरण के रूप में स्थानांतरण के लिए कौन प्राधिकृत है? तो राष्ट्रपति है। अगला क्वेश्चन है एक सौ सत्तर नंबर की कि कौन सी संस्थाएँ हैं, कौन सी संस्थाएँ हैं जिनके निर्वाचन के लिए निर्वाचन आयोग द्वारा तैयार की गई सामान्य निर्वाचन सूची में प्रयोग नहीं किया जाता है? तो उन राज्यों का विधान परिषदों जिनमें वे हैं, उन राज्यों का विधान परिषदों जिनमें वे हैं।
किसके द्वारा तीन स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था, तीन स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तो तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा। किसके द्वारा तीन स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तो तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा। निम्नलिखित में से किसके द्वारा तीन स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तो तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा। किसके द्वारा तीन स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है? तो तिहत्तर तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा। अब है उन्नीस, एक सौ उन्नीस नंबर क्वेश्चन कि भारतीय संविधान के निम्नयुक्त भागों में से किस एक में न्यायपालिका तथा कार्यपालिका के पार्थक्य के प्रावधान है? तो राज्य के नीति संबंधी निर्देशक सिद्धांत में है। भारतीय संविधान के निम्नलिखित भागों में से किस एक में न्यायपालिका और कार्यपालिका के पार्थक्य का प्रावधान है? तो राज्य के नीति संबंधित निदेशक सिद्धांत में है। अब है भारत के भारत के राजनीतिक शक्ति का स्रोत है जो कि हम लोग अर्थात जनता है। भारत में राजनीतिक शक्ति का स्रोत क्या है? संविधान है, संसद या संसद राज्य विधानसभाएं हैं, तो हम और हम लोग अर्थात जनता है। भारत में राजनीतिक शक्ति का स्रोत क्या है? तो जनता है। भारत में राजनीतिक शक्ति का स्रोत क्या है? तो जनता है।